हाय फ्रेंड्स, सो आज हम बनाने वाले हैं ये Mahirap कलश के लिए। सो इसे आप किसी भी पूजा में कलश पे लगा सकते हैं। सो आइए देखते हैं हमने इसमें मटेरियल क्या यूज़ किया है। हमने यहाँ पे लिया है White Pearl, कुछ ये हैंगिंग्स लिए हैं, आप जो चाहे वैसे ले सकते हैं। हमने गोल्डन बीड्स लिए हैं, ये हमने प्लास्टिक के कलरफुल बीड्स लिए हैं और हमने यहाँ पे लिया है सीज़र। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर कर बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें ऊपर की चेन बनानी है, जिसके लिए हम छः मोती लेंगे और उसे एंड तक हम इस तरह से लेके जाएंगे और एक नॉट बांधेंगे। सो यहाँ पे एक नॉट बांधेंगे हम अच्छे से टाइट, कम से कम दो से तीन हम नॉट बांधेंगे। यहाँ पे एक और नॉट बांधेंगे जिससे अच्छे से सिक्योर हो पाए। इस तरह से ये टाइट हो गया है अच्छे से। अब जो एक्स्ट्रा वायर है हम उसे सीज़र की हेल्प से कट करेंगे और दो मोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से, और जो एक्स्ट्रा जो वायर है हम उसे कट करेंगे इस तरह से। सो ये जो हमारा फर्स्ट सर्कल है वो रेडी है। अब हम चेन बनाना स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए हम पांच वाइट मोती लेंगे और जो एक मोती है जिसमें से हमने ऑलरेडी सुई को निकाला है उस एक मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। अब हम तीन मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे, ऊपर के दो और कॉर्नर का एक मोती। इस तरह से ये जो सेंटर का एक मोती है उसमें से हम सुई को बाहर निकालेंगे। इस तरह से हमें चेन बनानी है। सो आप अपने कलश के साइज़ के हिसाब से ये चेन बना सकते हैं। सो मैंने इतनी चेन बनाई है। आप चाहे तो अपने कलश को इस तरह से रख के ये जो चेन की साइज़ है वो आप देख सकते हैं। सो ये मेरे जो कलश की साइज़ के हिसाब से मैंने इतनी चेन बनाई है। अब हम यहाँ पे डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए हम गोल्डन और जो कलर्स हमने यूज़ किए थे ग्रीन, फिर गोल्डन, फिर वाइट, गोल्डन, रेड, गोल्डन, उसके बाद में ये हैंगिंग्स हम लेंगे और हैंगिंग्स के बाद में हम छोटे साइज़ का White Pearl लेंगे और White Pearl के बाद में वापस से नीचे से ऊपर हम सुई को लेंगे, जिससे जो मोती है वो अच्छे से फिक्स हो पाए हैंगिंग्स के नीचे इस तरह से। अब हम ऊपर का जो हैंगिंग के ऊपर का जो गोल्डन मोती है उसमें से हम सुई को बाहर निकालेंगे।
सो ये जो गोल्डन मोती है उसमें से सिर्फ उसी में से हमें सुई को बाहर निकालना है इस तरह से। अब हमें नीचे से ऊपर डिज़ाइन को लेके जाना है। पहले हम रेड मोती, फिर गोल्डन, फिर वाइट, फिर गोल्डन, ग्रीन, गोल्डन इस तरह से लेंगे। और ऊपर हम यहाँ पे दो दो का सेट रखेंगे, जिसके लिए हम दो के सेट के बीच में से हम दो मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे। जो चेन का गैप है वो दो मोती हम कंसिडर करेंगे इस तरह से। अब इन दो मोतियों के बीच में जो सेंटर का मोती है उसमें से हम डिज़ाइन लेंगे, जिसके लिए हम एक गोल्डन, एक ग्रीन, एक गोल्डन लेंगे। और अब वाइट जो मोती है उसमें से हम ऊपर से नीचे सुई को डालेंगे, जिससे ये एक जिगजैग पैटर्न बनेगा इस तरह से। और सुई को थोड़ा सा टाइट करेंगे। अब यहाँ पे हम एक गोल्डन, एक रेड, एक गोल्डन और एक हैंगिंग लेंगे इस तरह से। उसके बाद में एक वाइट मोती लेंगे और इस हैंगिंग के अंदर से हम नीचे से ऊपर सुई को लेके जाएंगे। आप चाहे तो सेम हैंगिंग रिपीट कर सकते हैं या तो आप चेंज कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने अल्टरनेट यूज़ किया है हैंगिंग्स। अब हमें सेम प्रोसेस फॉलो करनी है। गोल्डन मोती में से सुई को बाहर निकालना है इस तरह से, और फिर सेम जो डिज़ाइन है उसे नीचे से ऊपर लेके जाना है। So again red, golden, white, golden, green, golden इस तरह से लेके जाना है ऊपर। और एक जो सर्कल है उसको छोड़ के हमें इस तरह से अंदर के साइड सुई को लेके जाना है इस तरह से। अब जो दो डिज़ाइन के बीच में जो सर्कल है उसमें से हमें डिज़ाइन निकालनी है। सो वापस से हम एक गोल्डन, एक ग्रीन, एक गोल्डन लेंगे और जो वाइट मोती है उसमें से ऊपर से नीचे हमें सुई को लेके जाना है। अब वापस से फिर हमें एक गोल्डन, एक रेड और एक गोल्डन मोती लेना है और ये हैंगिंग्स हमें इस बार डालना है। तो मैंने यहाँ पे अल्टरनेट हैंगिंग्स यूज़ किए हैं जिससे एक हाई लो का पैटर्न आएगा। फिर हम एक छोटा वाइट मोती लेंगे और फिर नीचे से ऊपर जो गोल्डन मोती है वहाँ तक हमें सुई को लेके जाना है। इस गोल्डन मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। सो, ऐसे हमें ये पूरा जो पैटर्न है उसे यहाँ तक एंड तक लेके जाना है। सो, ये हमारा पैटर्न कंप्लीट हो गया है। ये हाई लो पैटर्न दिख रहा है आपको। आप चाहें तो सेम भी रख सकते हैं या फिर चेंज भी कर सकते हैं, अल्टरनेट रख सकते हैं। सो, इस तरह से आप अपने कलश के हिसाब से इसे बना सकते हैं। अब यहाँ पे हम इसे फिनिश करेंगे और इस तरह से यहाँ पे एक नॉट बांधेंगे। सो, यहाँ पे हम अच्छे से टाइट नॉट बांधेंगे और एक मोती में से हम निकाल के कट करेंगे एक्स्ट्रा वायर को इस तरह से। सो, ये हमारा कलश का Mahirap बन गया है। अब हम इसे कलश पे लगा के देखेंगे। सो, इस तरह का ये पैटर्न आएगा। आप चाहे तो किसी भी अपने पूजा में या फिर कहीं भी भगवान के यहाँ पे आप इसे रख सकते हैं, बहुत अच्छा लुक देगा। अगर आपको ये पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.